Students, welcome to my YouTube channel Home Education. Today I am going to explain the last lesson from Flam- from FLAMINGO book, class 12 CBSE board. So are you ready? This is the second part of the last lesson. So listen this explanation very carefully and attentively. तो स्टूडेंट शुरू करते हैं। इसे सुनते हुए आप मेरे चैनल Home Education को सब्सक्राइब कर लें। Why the old men of the village were sitting there in the back of the room. Writer कहता है अब मुझे समझ में आया कि कमरे के या क्लास के पीछे वाले हिस्से में क्यों गांव के बूढ़े लोग बैठे हुए थे। अब मुझे समझ में आया। It was because they were sorry too that they had not gone to school more. इसका कारण ये था कि वो लोग भी दुखी थे क्योंकि वो लोग ज़्यादातर स्कूल नहीं गए थे। मतलब गांव वाले भी ज़्यादातर स्कूल नहीं गए थे तो वो भी दुखी थे। It was their way of thanking our master for his forty years of faithful service and of showing their respect for the country that was there no more. यह उनका अपने मास्टर साहब को यानी कि टीचर को थैंक करने का एक तरीका है जिन्होंने चालीस साल से वफ़ादारी से सेवा किया है और उनको सम्मान दिखाना है और ये भी दिखाना है कि अब उनका जो देश है, अब उनका जो देश है अब उनका नहीं रहा। ठीक है, आगे चलते हैं। While I was thinking of all this, जब मैं इन सारी चीज़ों को सोच रहा था, I heard my name called, तो मैंने अपने नाम को पुकारते हुए सुना। It was my turn to recite, अब जो है मेरी बारी आ गई थी पढ़ने की, सुनाने की। What would I not have given to be able to say that dreadful rule for the participle all through. What would I not have given to be able to say that dreadful rule for the participle all through, जो कि मैं पार्टिसिपल के भयानक नियम को देने में सक्षम नहीं भी था। Very loud and clear and without one mistake, वो भी बहुत ज़ोर से, साफ साफ आवाज़ में और बिना गलती किए।
राइटर कहता है कि जब मेरी बारी आ गई तो मैं ऐसा नहीं था कि मैं भयानक पार्टिसिपल के रूल को बहुत तेज़ आवाज़ में, बहुत क्लियर आवाज़ में और बिना मिस्टेक किए सुना देता। मैं ऐसा कर नहीं पाता। But I got mixed up on the first words and stood there. बल्कि मैं तो पहले ही शब्द में उलझ गया और मैं वहीं पर खड़ा रहा। Holding on to my desk, my heart beating and not daring to look up. अपना डेस्क मैं पकड़े रहा, मेरा दिल धड़क रहा था और मेरे पास साहस नहीं था ऊपर देखने का। I heard M Hamel say to me, मुझे सुनाई पड़ा कि एम हेमेल मुझसे कुछ कहते हैं। I won't scold you little Franz, छोटे फ्रांज मैं तुम्हें नहीं डांटूँगा। You must feel bad enough, तुम्हें ज़रूर बहुत बुरा लगेगा। सी how it is, देखो ये सब कैसे है। Every day we have said to our self, bah, हर दिन हम लोग अपने आप से कहते हैं वाह, I have plenty of time. क्या कहते हैं कि हमारे पास बहुत समय है। I will learn it tomorrow, मैं इसे कल लर्न कर लूँगा, कल याद कर लूँगा। And now you see where we have come out, और अब तुम देख रहे हो कि हम लोग कहाँ पहुँच गए। मतलब टीचर के कहने का मतलब है कि कल कभी नहीं आता, कल पे कोई काम नहीं छोड़ना चाहिए। Ah that is the great trouble with Alsace, यही तो एल्सेस के लिए बहुत बड़ी परेशानी का विषय है। She puts off learning till tomorrow, Alsace के लोग सारी चीज़ें कल पर छोड़ देते हैं। Now those fellows out there will have the right to say to you how is it. अब तो वो लोग जो लोग यहाँ पर आएंगे, जर्मन वाले लोग, उनके पास कहने का अधिकार होगा आपसे, how is, how is it, ये सब कैसे है। You pretend to be French man, वो लोग पूछेंगे तुम लोग फ्रेंच होने का दावा करते हो। And yet you can neither speak nor write your own language, और फिर भी तुम लोग अपनी भाषा को ना बोल पा-, पाते हो ना लिख पाते हो। जब एल्सेस में जर्मन लोग आएंगे तो वो उन लोगों को भी कहने का मौका मिलेगा ना कि तुम लोग अपनी भाषा ना लिख पाते हो ना बोल पाते हो, तब कैसे तुम लोग फ्रेंच मैन हो, यानी तुम लोग अच्छे फ्रेंच मैन नहीं हो। <clears throat> But you are not the worst poor little Franz, but you are not the worst poor little Franz, लेकिन बेचारे छोटे फ्रांज तुम बिल्कुल ख़राब भी नहीं हो। We have all a great deal to reproach our self with, हम सभी लोग इसके अधिकारी हैं, यानी कि हम सभी लोग इस चीज़ में बराबर के अधिकारी हैं। मतलब हम लोगों को भी सभी लोगों को क्षमा याचना करना चाहिए। Your parents were not anxious enough to have you learn. अब टीचर कहते हैं कि हम सभी लोग इसके लिए क्यों जिम्मेदार हैं, वो बता रहे हैं कि कैसे सभी लोग जिम्मेदार हैं। Your parents were not anxious enough to have you learn. आपके माता पिता आपको पढ़ाने लिखाने के लिए, कुछ सिखाने के लिए ज़्यादा चिंतित नहीं रहते हैं। They prefer to put you to work on a farm or at the mills. वे चाहते हैं या वे पसंद करते हैं कि तुम एक खेत में या किसी मिल में काम करो, so as to have a little more money, ताकि थोड़ा और ज़्यादा पैसा पाया जा सके। एंड आई, अब देखिए एम हैमेल जो टीचर हैं वो अपने आप को भी जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। एंड आई, और रही बात मेरी, I have been to blame also, मैं भी दोषारोपण का भागीदारी हूँ। Have I not often sent you to water my flowers instead of learning your lessons? क्या मैंने तुम्हें अपने फूलों में पानी डालने के लिए नहीं भेज दिया था, बजाय कि तुम लोगों का लेसन लर्न करवाने के, यानी कि भेज दिया था। And when I wanted to go fishing did I not just give you a holiday? और जब मैं फिशिंग करने जाना चाहता था तो क्या मैंने तुम लोगों को छुट्टी नहीं दे दिया था, यानी दे दिया था। यानी कि एम हेमेल जो टीचर हैं वो मानते हैं कि वो भी जिम्मेदार हैं, सभी जिम्मेदार हैं। Then then from one thing to another M Hamel went on to talk of French language, saying that it was the most beautiful language in the world. फिर एक बिंदु से लेकर दूसरे बिंदु तक जो टीचर एम हेमेल हैं वो फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में बात करने लगे और कहने लगे कि ये जो फ्रेंच लैंग्वेज है ये संसार में सबसे ब्यूटीफुल लैंग्वेज है। फिर क्या होता है, the clearest the most logical, ये लैंग्वेज बहुत ही साफ़ सुथरी है, बहुत ही तार्किक है। That we must guard it among us and never forget it, जिससे कि हम लोग इस लैंग्वेज को अपने अंदर सुरक्षित रह सकते हैं, सुरक्षित रख सकते हैं और इसे कभी भूल नहीं सकते। Because when people when a people are enslaved, क्योंकि जब एक जब एक इंसान को दास बनाया जाता है, as long as they hold fast to their language, जितना ज़्यादा उन्हें दास बनाया जाता है उतना ज़्यादा उनकी लैंग्वेज, उनकी भाषा उनके पास बनी रहती है। It is as if they had the key to their prison.
ये बिल्कुल वैसा ही होता है मानो ये भाषा उनके जेल की चाबी हो। <clears throat> Then he opened a grammar and read us our lesson. फिर उन्होंने एक ग्रामर की बुक खोला और हमारे लेसन को पढ़ा। I was amazed to see how well I understood it. मैं आश्चर्यचकित था कि मुझे कैसे इतना कुछ समझ में आ रहा था। All he said seemed to all he said seemed so easy so easy. उन्होंने जो बातें बताई बहुत ही सरल थी, बहुत ही सरल थी। I think too that I had never listened so carefully and that he had never explained everything with so much patience. मैं भी सोचने लगा कि मैंने अपने जीवन में इतने सावधानी से इस लेक्चर को, ऐसे लेक्चर को नहीं सुना होगा और मैंने ये भी सोच, सोचा कि उन्होंने हर चीज़ को बहुत ही सरलता से अच्छे से समझा भी दिया और धैर्य से। It seemed almost as if the poor man wanted to give us all he knew before going away. ऐसा लग रहा था कि बेचारे हमारे टीचर साहब चाहते थे कि जा, जाने से पहले सब कुछ जो उनके पास था हमें दे देना चाहते थे। And to put it all into our heads at one stroke. और ये भी लग रहा था कि एक ही प्रहार में वो सारा ज्ञान हमारे मस्तिष्क में डाल देना चाहते थे। After the grammar we had a lesson in writing. Grammar के बाद हम लोगों का लिखने में सबक था, पाठ था। That day M Hamel had new copies for us written in a beautiful round hand. उस दिन एम हेमेल ने हमारे लिए नई कापियाँ लाई थीं जो गोल गोल घुमा घुमा कर अच्छी राइटिंग में लिखी गई थी। फ्रेंस अल्सेस फ्रेंस अल्सेस यही सब लिखा हुआ था। French Alsace French Alsace. They looked like little flags floating everywhere in the school room. ये कापियाँ बिल्कुल छोटे छोटे झंडों के समान लग रही थीं जो स्कूल रूम में मानो कि जैसे झंडा फहरता है वैसे फहर रही थीं। Hung from the rod at the top of our desk. बिल्कुल वैसे ही जैसे लग रहा था कि ये हमारे डेस्क के ऊपर एक राड के सहारे, एक छड़ के सहारे बिल्कुल झंडे की तरह फहर रही हों। You are you ought to have seen how everyone set to work. आप देखेंगे कि कैसे हर कोई अपने काम में बिल्कुल लगा हुआ था। And how quiet it was. और उस समय कितनी शांति थी। <clears throat> The only sound was the scratching of the pens over the over the paper. एकमात्र साउंड सुनाई पड़ रहा था जब पेपर पर पेन चलती थी, उसके स्क्रैचिंग की आवाज़ आ रही थी।
Once some beetles flew in, कभी कभार क्लास में कोई बीटल, कोई कीड़ा उड़ कर आता था, but nobody paid any attention to them, लेकिन उन कीड़ों पर कोई ध्यान नहीं देता था। Not even the little ones, यहाँ तक कि छोटे बच्चे भी ध्यान नहीं देते थे। Who worked right on tracing their fish hooks, जो कि अपने फ़िश हुक्स को ट्रेस कर रहे थे। As if that was French too, ऐसा लग रहा था कि उनका जो फ़िश हुक है वो भी जो है फ्रेंच है, मतलब एकदम फ्रेंच वाला माहौल बन गया था। क्योंकि आज जो है LAST LESSON है फ्रेंच का, तो पूरा स्कूल जो है समझ लो फ्रेंच से डूब गया था। On the roof the pigeons cooed very low, छत पर कबूतर लोग बहुत धीरे धीरे आवाज़ में कू कू कर रहे थे। And I thought to myself, और मैंने खुद सोचा, will they make them sing in German even the pigeons, क्या ये जो जर्मन लोग हैं क्या वो कबूतरों को भी जर्मन भाषा में बोलना सिखा देंगे? ऐसा सोच रहा था छोटा फ्रांज यानी writer. Whenever I looked up from my writing, I saw M. Hamel sitting motionless in his chair and gazing first at one thing, then at another, as if he wanted to fix his mind just how everything looked in that little school room. जब भी मैं ऊपर देखता था अपने राइटिंग का काम करके, मैं एम हेमेल को गतिहीन होकर उनकी चेयर पर बैठे हुए देखता था और मैं देखता था कि पहले वो एक चीज़ को घूर कर देखते थे, फिर दूसरी चीज़ को घूर कर देखते थे, मानो कि वो अपने mind, as if he wanted to fix in his mind just how everything looked in that little school room, मानो कि वो छोटे से स्कूल रूम में जो जो चीज़ें दिखती थीं उसको वो अपने माइंड में बिल्कुल फिट कर लेना चाहते थे, एकदम बसा लेना चाहते थे। Fancy for forty years he had been there in the same place, कल्पना करो कि वो उसी प्लेस पर उसी जगह चालीस साल से सेवा कर रहे थे as a teacher. With his garden outside the window and his class in front of him, उनका खिड़की के बाहर उनका बगीचा था, गार्डन था, and his class in front of him, और उनका जो क्लास था उनके सामने था, यानी गार्डन के सामने। तो ये हुआ। अब आगे चलते हैं।
जस्ट लाइक that, बिल्कुल ऐसा ही था। Only the desk and benches had been worn smooth, सिर्फ डेस्क और बेंचेस जो थीं वो चिकनी हो गई थीं, मतलब बराबर यूज करते करते चिकनी हो गई थीं। The walnut tree in the garden were taller, बगीचे में जो अखरोट का पेड़ था वो लम, ज़्यादा लंबा हो गया था। And the hop vine that he had planted himself twined about the windows to the roof. जो हो, होप वाइन उन्होंने लगाया था, हॉप वाइन लगाया था, एक प्रकार की बेला जो लगाया था, जो उन्होंने खुद लगाया था, वो दुगनी हो गई थी और खिड़की से होते हुए छत पर चली गई थी। How it must have broken his heart to leave at leave it all, poor man. इन सारी चीज़ों को जब वो छोड़ कर जाएँगे तो उनका दिल कितना टूट जाएगा, बेचारे हमारे teacher. To hear his sister moving about in the room above packing their trunks. उनकी सिस्टर उनकी सिस्टर जो है एक रूम में, ऊपर वाले रूम में सारे सामान को पैक कर रही थी, उनकी आवाज़ को सुना जा सकता था। For they must leave the country next day, क्योंकि उन्हें अगले दिन ही देश को अवश्य ही छोड़ देना था, एल्सेस को अवश्य ही छोड़ देना था। But he had the courage to hear every lesson to the very last, लेकिन उनके पास साहस था कि हर लेसन को अंत तक वो सुन सकें। आफ्टर द राइटिंग, लेखन के बाद, we had a lesson in history, हम लोगों का इतिहास में सबक था। And then the babies chanted their बा बे बी बो बू, फिर छोटे छोटे बच्चे ये सब रट रहे थे, जैसे बा बे बी बो बू, ये सब रट रहे थे। Down there at the back of the room old Hauser had put on his spectacle and holding his primer in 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 both hands spelled the letters with them. <clears throat> वहाँ नीचे रूम के बिल्कुल पीछे वाले हिस्से में बूढ़ा हाउजर बिल्डर यानी वो अपना चश्मा लगाया हुआ था और अपने दोनों हाथ में कायदा यानी कि जो सबसे शुरुआती बुक होती है उसे लिए हुआ था और जो उस कायदे पर लेटर था, अक्षर था, उसको स्पेल कर रहा था, स्पेलिंग बोल रहा था। You could see that he too was crying, आप देख सकते हो कि वो भी रो रहा था। His voice trembled with emotion, उसकी आवाज़ भावनाओं से कांप रही थी। And it was so funny to hear him that we all wanted to laugh and cry, और उस उसकी आवाज़ को सुन करके इतना हँसी मज़ा आ रही थी कि हम लोग हंसना भी चाहते थे और रोना भी चाहते थे। Ah how well I remember it that last lesson. अरे बाप रे, मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि मैंने कितने अच्छे से वो लास्ट लेसन को याद करता हूँ मैं।
All at once the church clock struck twelve. अचानक ही चर्च की घड़ी में बारह बज गए। देन द एंजेलस, और फिर एंजेलस में। At the same moment the trumpets of the Prussian returning from drill sounded under our windows. उसी समय जो प्रूसियन सैनिक हैं जो कि अभ्यास करने गए थे, वो लौट रहे थे और उनकी आवाज़ खिड़की के बाहर सुनाई पड़ रही थी। M Hamel stood up very pale in his chair. M Hamel खड़े हो गए, काफ़ी पीले पड़ गए थे, अपने चेयर के पास ही खड़े हो गए, काफ़ी पीले पड़ गए थे। I never saw him look so tall. मैंने अपने जीवन में कभी उनको इतना लंबा नहीं देखा था। माय फ्रेंड सेड ही, मेरे मित्रों उन्होंने कहा। I I but something choked him. वो कहना चाह रहे थे मैं मैं, लेकिन मानो उनका गला किसी चीज़ किसी चीज़ के कारण उनका गला अवरुद्ध हो गया। He could not go on. वह कुछ ज़्यादा नहीं बोल पाए। Then he turned to the black board, took a piece of chalk. फिर वो ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़ गए, उन्होंने चाक का एक छोटा टुकड़ा लिया। And bearing on with all his might, और जितनी उनके पास शक्ति थी उस शक्ति को एकत्रित करते हुए he wrote as large as he could. वह जितना बड़ा लिख सकते थे उतना बड़ा उन्होंने लिखा। वीव ला फ्रांस, <clears throat> उन्होंने लिखा कि फ्रांस अमर रहे। Then he stopped and leaned his head against the wall. फिर वो रुक गए और दीवार के पास ही उन्होंने अपना सर झुका लिया। एंड विदाउट ए वर्ड, और बिना एक शब्द बोले, he made a gesture to us with his hand. उन्होंने अपने हाथों से इशारा करके हमारी तरफ कहा, school is dismiss, you may go. School समाप्त हो गया, अब आप लोग जा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, THE LAST LESSON का दूसरा पार्ट मैंने बता दिया और इस तरह से जो है आप का ये लास्ट लेसन समाप्त हो गया और इसके बाद अब नेक्स्ट लेसन देखा जाएगा। Okay, thank you.